हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी फ़ोटोशॉप इस्तेमाल करते हो और यहाँ पे आपको इरेज़र टूल का इस्तेमाल करने में दिक्कत आ रही है कि यहाँ पे आपकी जो सेटिंग है वो बेकार हो गई है या आप कोई और सेटिंग करना चाहते हो उसके अंदर, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इरेज़र टूल की सेटिंग कैसे कर सकते हो। आइए जानते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने फ़ोटोशॉप को चालू करना है। यहाँ पे एक नया पेज ले लीजिए, यानी कि फ़ोटो ले लीजिए जिसको हम एग्जाम्पल के रूप में इस्तेमाल कर सकें अगर हम ब्रश अगर हम इरेज़र टूल का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे हम एक फ़ोटो लेते हैं ताकि हम इरेज़र टूल का इस्तेमाल करें तो क्या फ़र्क हो रहा है क्या नहीं वो हमें पता लग सके। तो हमने ये कर लिया है फ़ोटो, आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम इरेज़र टूल पे क्लिक करते हैं, ये हमने सिलेक्ट कर लिया है, पर हम इसे इरेज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे ये इरेज़ नहीं हो रहा है। तो इसकी क्या-क्या सेटिंग करनी है, शायद आपको कोई और दिक्कत आ रही होगी कि हल्का-हल्का इरेज़ हो रहा है या थोड़ा-थोड़ा इरेज़ हो रहा है, तो कैसे करना है मैं बताता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको दो कीज़ मिल जाएगी आपके कीबोर्ड पे। इस वाले कीज़ की मदद से आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हो। यहाँ पे आप इन कीज़ को इस्तेमाल करें और आपका जो इरेज़र है उसका साइज़ कम ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पे आपको इरेज़र पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको तीन तरह के इरेज़र मिलेंगे, background eraser tool, magic eraser tool और इरेज़र टूल। इरेज़र टूल पे आप यहाँ पे इरेज़र टूल पे आप यहाँ पे कोई चीज़ इरेज़ कर सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हैं इरेज़ हो गया है। अब दूसरे वाले टूल पे आपका जो बैकग्राउंड है वो इरेज होएगा, पर कभी-कभार ये काम नहीं करता है, यहाँ पे सेटिंग करनी पड़ती है कुछ। तो यहाँ पे आप चेक करें कि यहाँ पे आप क्या इरेज करना चाहते हैं। तीसरे वाले में मैजिक इरेजर टूल है, आप इसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर यह भी ज़्यादा काम का नहीं है। मेन है हमारा ऊपर वाला ही, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। इस वाले एरो पे क्लिक करके आप इस वाले पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि आप इसे स्मॉल कर सकते हो, टेक्स्ट ओनली कर सकते हो, सिर्फ ये टेक्स्ट मिटाएगा। यहाँ पे आप इसके लार्ज लिस्ट कर सकते हो, तो आप इसकी सेटिंग कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आप फिर से इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको और भी चीज़ें मिल जाएंगे, तो आप इसे देख सकते हो। यहाँ पे आपको मिलेगा ब्रश का साइज़ कि आप इसे कितना बड़ा रखना चाहते हो, जैसे कि आप देख सकते हैं कितना बड़ा आ रहा है अभी ये, और इससे हम छोटा कर सकते हैं इसको, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मोड टाइप ब्रश दिखा रहा है, तो यहाँ पे आप पेंसिल टाइप कर सकते हो, इसे ब्लॉक कर सकते हो, जैसे कि स्क्वायर हो जाएगी, आप देख सकते हैं ये स्क्वायर हो गई है।
फिर इससे हम इसे वापसी ब्रश कर देते हैं। ऑपेसिटी में अगर आप इसे कम रखोगे तो ये हल्का हल्का इरेज करेगा, यानी कि इरेज तो करेगा पर सही से इरेज नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे हम इसे करते हैं इतना, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे हल्का हल्का इरेज हो रहा है पर पता नहीं लग रहा है। अब यहाँ पे फ्लो वाले ऑप्शन पे आपका ये फुल होना चाहिए। अगर आप कम रखेंगे तो यहाँ पे इसका जो फ्लो है वो कम हो जाएगा। आप देख पाएंगे यहाँ पे इसका जो फ्लो है वो हल्का हल्का साइड से होएगा। तो ऐसे आप इसे यूज़ करें। इसके अलावा आपका जो ये ऑप्शन है यहाँ पे, इस पे आप, इसके अलावा यहाँ पे मिलेगा आपको इरेज टू हिस्ट्री। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका जो टूल है वो दिखाई तो देगा, पर यहाँ पे ये वापसी जो मिटाया हुआ है वो ठीक करेगा, बल्कि मिटाएगा नहीं, जो मिटाया हुआ है वो ठीक करेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको, मैं यहाँ पे ब्रश टूल, इरेजर टूल लेता हूँ, मैं यहाँ पे कहीं कहीं से इसको मिटाता हूँ, जैसे यहाँ से, यहाँ से। अब यहाँ पे मुझे चाहिए कि ये जो ये वाला ऑप्शन है वापसी आ जाए, यहाँ का, यहाँ का, यहाँ का वापसी आ जाए। तो मैं इरेज टू हिस्ट्री पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे इसे वापसी लेके आऊँगा, इस पर घुमाऊँगा। आप देख सकते हैं ये वापसी आ गया है, यानी मिटाया हुआ वापसी आ गया है। ऐसा आप कर सकते हो। इसके अलावा आपके जो सेटिंग है वो पूरी दिक्कत हो गई है, आप इसे रीसेट करना चाहते हो तो रीसेट करने के लिए आपको इरेजर टूल पे क्लिक करना है, इसके एरो पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा ये वाला ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट टूल। रीसेट टूल पे क्लिक करें और आपका टूल रीसेट हो जाएगा। कोई भी सेटिंग आपने ख़राब कर रखी होगी वो ठीक हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक एक कर दिया है। हम इस पर क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं, रीसेट टूल पे क्लिक करते हैं तो वापसी इसकी सेटिंग ठीक हो गई है, ये हंड्रेड हो गया है। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, कोई सवाल है तो कमेंट करें।